सब्सक्राइब करें हमारे smart air cool system YouTube channel को और क्लिक करें इस बेल आइकन को, इसे ऑल पे करें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच जाए।
हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है साहबाज, आप देख रहे हैं स्मार्ट एयर कूल सिस्टम। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम लोग का जो refrigeration system है उसमें कौन-कौन टाइप का Compressor यूज़ किया जाता है और कितने टाइप का Compressor होता है, इसके बारे में भी आज जानेंगे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो हम लोग का Compressor होता है फ्रेंड, वो टोटल पांच टाइप के Compressor होता है। पहला reciprocating compressor, दूसरा rotary compressor, तीसरा scroll compressor, चौथा screw compressor और पांचवा centrifugal compressor. तो अभी हम आपको Compressor दिखाएंगे कैसा होता है। जैसा कि पहला हम बता देते हैं आपका reciprocating compressor में तीन टाइप का Compressor होता है। सबसे पहला Compressor होता है हर्मेटिक Compressor, दूसरा जो होता है वो सेमी हर्मेटिक Compressor होता है और जो तीसरा होता है वो ओपन टाइप Compressor होता है। और इसके कैपेसिटी की बात किया जाए तो ये जो है हम लोग का आपका जो हर्मेटिक Compressor है ये हम लोग का फ्रिज में, आपका वाटर कूलर में और हम लोगों का ये आपका डीप फ्रीज़र, यही सब में ये हर्मेटिक Compressor लगता है। और जो सेमी हर्मेटिक है वो हम लोग का पैकेज एसी सब में लगता है और ओपन टाइप जो Compressor है वो आपका सेंट्रल एसी में लगता है। तो चलिए अभी हम आपको हर्मेटिक Compressor दिखाते हैं कि वो कैसा होता है और वो कैसे वर्क करता है। तो अभी हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। तो जैसा कि आपको दिख रहा है ये जो है हर्मेटिक Compressor है। ये Compressor में क्या होता है और ये काम कैसे करता है, ये पूरा सील्ड होता है Compressor. इसके अंदर में एक मोटर लगा हुआ होता है जिसके साथ हम लोगों का Compressor जो है कनेक्ट रहता है। उसमें एक कनेक्टिंग होता है, एक क्रैंकशाफ्ट होता है और एक पिस्टन होता है और एक वाल्व होता है। जैसा कि आपको दिख रहा है कि कनेक्टिंग घूम रहा है, कनेक्टिंग के साथ क्रैंकशाफ्ट लगा हुआ रहता है और आपका पिस्टन को अप डाउन करता है। और ये जो इसका पूरा जो मोमेंट कराता है वो मोटर कराता है। ये Compressor आपको रेफ्रिजरेटर में दिखता है, डीफ्रीज़र ये सब में दिखता है, वा-, वाटर कूलर ये सब में दिखता है। तो इससे हम लोग हर्मेटिक Compressor बोलते हैं। तो ये इसकी कैपेसिटी बहुत अलग-अलग होती है, जैसा कि इसके बारे में तो सबको नॉलेज है। अब बात करते हैं सेमी ऑटोमेटिक का। ये जो हम लोगों का Compressor है ये है सेमी हर्मेटिक Compressor, इसे हम लोग सेमी सील्ड बोलते हैं। तो ये Compressor में क्या होता है, आपका Compressor और मोटर दोनों आपस में एक साथ कनेक्ट होते हैं। इसे हम लोग रिपेयरिंग कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, मोटर के साथ Compressor जो आपका कनेक्ट है, जिसमें एक क्रैंकशाफ्ट है, चार पिस्टन है, इसमें आपका, आपका कनेक्टिंग रड है, इसमें कुछ वाल्व लगा हुआ होता है जो एक तरफ से सक करता है, दूसरे तरफ डिस्चार्ज करता है। तो इसमें हम लोग मोटर ख़राब है तो मोटर को रिपेयरिंग कर सकते हैं, Compressor ख़राब है तो Compressor को रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो इसे हम लोग बोलते हैं सेमी सील्ड। ये हम लोगों का पैकेज एसी में यूज़ किया जाता है। अब हम बात करते हैं ओपन टाइप Compressor का।
तो फ्रेंड ये है open type compressor. Open type compressor में क्या होता है कि Compressor अलग होता है और मोटर अलग होता है। जैसा कि ये जो Compressor दिख रहा है इसे हम लोग ओपन टाइप Compressor बोलते हैं। जो आप देखे होंगे घर में एक मोटर लगा होता है पानी के लिए, तो उसमें मोटर अलग होता है, Compressor अलग होता है। एक बेल्ट के द्वारा वो कंप्रेस एयर बनाता है जिसके कारण पानी ऊपर चढ़ता है। और तो इसी टाइप का हम लोग का सेम आपका ओपन टाइप Compressor होता है, जो कि इंजन की तरह थोड़ा दिखेगा आपको, उसके पिस्टन कनेक्टिंग ये सब टोटल चीज़, और एक पुली लगा हुआ होता है जो एक मोटर से कनेक्ट होता है एक बेल्ट के थ्रू, जैसा कि वीडियो में आपको दिख रहा है। तो इसको हम लोग ओपन टाइप Compressor बोलते हैं। ये पैकेज एसी में, सॉरी ये आपका सेंट्रलाइज एसी में यूज़ किया जाता है। इसका कैपेसिटी बहुत है, इसका अलग-अलग कैपेसिटी का ये रहता है। तो ये हो गया क्लियर। अब हम बात करते हैं rotary compressor का। तो हम लोग था वो था rotary compressor. Rotary compressor में भी आपका फ्रेंड दो टाइप का Compressor होता है जो आप सभी को मालूम है। पहला फिक्स स्पीड जो हम लोग को नॉन इन्वर्टर बोलते हैं, दूसरा इन्वर्टर। तो इन्वर्टर का आपको मालूम है वेरिएबल होता है और फिक्स स्पीड का आपका जो हम लोग का नॉन इन्वर्टर होता है। तो इसमें एक रोटर लगा हुआ होता है फ्रेंड, जैसा कि आपको दिख रहा है एक रोटर घूम रहा है। इसमें क्या है, ये भी पूरा सील्ड होता है। तो मोटर का काम है रोटर को घुमाना। तो एक तरफ से इसमें आपका रोटर होता है, इसमें पिस्टन नहीं होता है। जैसे रेसिप्रोसेटिंग में पिस्टन था तो इसमें पिस्टन नहीं होता है, इसमें एक रोटर होता है, इसलिए इसको rotary compressor बोलते हैं। तो जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, एक तरफ से गैस को ले रहा है रोटर के द्वारा से, इसको कंप्रेस करके दूसरे तरफ से रिलीज़ कर रहा है। तो इसको हम लोग बोलते हैं rotary compressor. और rotary compressor का अगर हम लोग बात करें, कैपेसिटी का बात करें, तो ये दो टन से नीचे के मशीन में लगाए जाते हैं। Rotary compressor दो टन से ऊपर का नहीं आता है। तो ये हो गया हम लोग का rotary compressor के बारे में। अब हम लोग बात कर सकते हैं, अब हम लोग बात करते हैं scroll compressor का। तो चलिए स्क्रॉल, scroll compressor को हम लोग देखते हैं वो कैसे वर्क करता है। तो जो तीसरा Compressor है वो है हम लोग का scroll compressor. Scroll compressor में क्या है फ्रेंड, इसमें आपका टोटल जो है आपका rotary compressor जैसा ये दिखता है, ये हम लोग का दो टन से लेकर पच्चीस टन के मशीन में यूज़ किया जाता है, V R F, V R B ये सब में। तो ये भी सेम है, इन्वर्टर जैसे एक इन्वर्टर आता है, एक नॉन इन्वर्टर आता है। तो इसमें जो है फ्रेंड आपका एक, आपका एक इसमें वाइंडिंग रहता है, मोटर का वाइंडिंग रहता है, और दूसरा जो आपको दिख रहा है ये स्क्रॉल है। स्क्रॉल का क्या है कि इसमें जलेबी की तरह दो गो स्क्रॉल लगा हुआ होता है, जैसा कि अभी आपको दिख रहा है। ये जलेबी की तरह दो गो स्क्रॉल आपको दिख रहा है। एक स्क्रॉल बॉडी में फिक्स होता है और दूसरा स्क्रॉल उसका नीचे वो घूमता है। तो वो जब घूमता है तो वो क्या करता है, एक तरफ से एयर मतलब गैस को लेके दूसरी तरफ से रिलीज़ करता है, जो कि अभी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि ये गैस को कैसे रिलीज़ करता है, कैसे सक्शन करता है। तो अभी आपको ये वीडियो में दिखेगा। देखिए ये आपका दो स्क्रॉल होता है और एक तरफ से वो सक करेगा गैस को एक देखिए, एक तरफ से गैस को सक करेगा, दूसरे तरफ से वो जो एक तरफ से गैस को वो सक कर रहा है और जो उसका मिडिल पॉइंट है वहाँ पे वो कंप्रेस करके, मतलब गैस का प्रेशर को बढ़ा के वो रिलीज़ करता है। तो scroll compressor इस तरह से काम करता है। scroll compressor में भी आपका दो टाइप के compressor है, एक फिक्स स्पीड, एक इन्वर्टर इन्वर्टर स्क्रॉल। तो फ्रेंड स्क्रॉल की बात हो गया। अब हम लोग बात करते हैं screw compressor का। तो चलिए screw compressor का बात करते हैं। चौथा जो compressor है screw compressor, उसको उसके बारे में बात करते हैं। जो हम लोग का चौथा compressor है वो screw compressor है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है। देखिए एक फीमेल है एक मेल है, जो स्क्रू टाइप का आपको दिख रहा है। ये जो पिनियन है, इसको पिनियन भी बोल सकते हैं। ये जो स्क्रू टाइप का है, ये एक, एक पिनियन जो मेल है वो मोटर से कनेक्ट होता है और दूसरा जो है वो आपका जो मेल है उसके साथ फीमेल के साथ वो कनेक्ट होता है। तो ये इस तरह से मोमेंट करता है कि एक तरफ से गैस को लेके दूसरे तरफ रिलीज़ करता है। तो ये scroll compressor है। ये आपका ढाई सौ से तीन सौ टन टन का जो सेंट्रलाइज एसी होता है उसमें यूज़ किया जाता है। ये भी बहुत आसानी से रिपेयरिंग हो जाता है। ये सब compressor रिपेयरिंग रिपेयरिंग वाले हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है वीडियो में। एक तरफ से ये सक कर रहा है और दूसरे तरफ से इसको रिलीज़ कर रहा है। ये सब आपको सेंट्रलाइज एसी में दिखेगा, बड़े-बड़े एसी में, Air Conditioning में, एच बी ए सी, उसमें उसी में आपको ये दिखता है। तो अब हम पांचवा compressor के बात करते हैं। तो फ्रेंड पांचवा जो compressor है centrifugal compressor है। ये जो है 300 से प्लस का जो चिल्लर होता है वो सब में यूज़ किया जाता है। ये जो compressor होता है फ्रेंड, ये आपको कुछ इस तरह मिलता जुलतेगा कि घर में जो वाटर पंप होता है सेम उसी तरह ये होता है। इम्पेलर देख रहे हैं आपको, इम्पेलर सेम उसी तरह होता है ये। तो ये होता है हम लोग का centrifugal compressor. ये जो हम लोग का compressor ये आपका 300 से प्लस टन में यूज़ किया जाता है। ये बहुत बड़ा compressor होता है, ये आपको ज़्यादा चिल्लर में मिलेगा। तो ये हम लोग का centrifugal compressor है। तो ये था फ्रेंड हम लोग का टोटल पांच टाइप का जो compressor जो मैं आपको दिखाया हूँ। अगर फ्रेंड आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कीजिएगा, एक कमेंट कीजिएगा, एक शेयर कीजिएगा। और अगर कोई भी जवाब होगा फ्रेंड तो हमें कमेंट करके पूछिएगा, हम उसमें बताएंगे। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड, आपके लिए इतना मेहनत करते हैं। ठीक है फ्रेंड, thank you.